बहुत सारे ऐसे colleges होते हैं या universities होते हैं जैसे मैंने आपको हमने एक और वीडियो बनाई थी जिसमें बोला था 100% scholarship तक मिल सकते हैं मतलब free भी हो जा सकता है अगर बच्चा अच्छा है और एक average student है जिसका बहुत अच्छा profile नहीं है फिर भी fees कम चाह रहा है तो colleges हैं जो कि आपका 10-12,000 डॉलर में या 8-12,000 डॉलर में आपको बहुत सारी options मिल जाती हैं मतलब आपकी on and average 7,000,000 से लेके 10-11,000,000 तक साल की fees में अच्छी options मिल जाती हैं अब आपका जो है fees कम आ गया है लेकिन जो colleges है वो ज़्यादा तर bachelor courses देती हैं कुछ colleges आपको master courses देंगे अब masters है तो आपको obviously 16,000, 17,000, 18,000 डॉलर तक even universities भी आपको दे देती हैं तो वो 15-16,000,000 रुपया साल का अगर US में अगर हम जाएं and 15-16,000,000 की हम बात करें तो बहुत कम fees है कोई जादा fees नहीं है अब उसमें भी choice क्या है कि आपको fees वीजा के बाद देने हैं वीजा से पहले आपको एक पैसा भी नहीं देना है खाली आपको service fees, ambassador fees या किसी-किसी college या university में I-20 fees होती है वो किसी की 40-50 डॉलर भी होती, किसी की 100 डॉलर भी तो एक छोटा सा amount देके जस्ट आप जो है आप वीजा के लिए apply कर सकते हैं और फिर आप particular college या university जो आपको comfortable लग रहा है आप उसमें जा सकते हैं तो मेरे खाल काफी कम fees वाले options हैं लेकिन वो हर profile के हिसाब से हमें search करना पड़ता है अब माल लिजे arts वाला profile है तो उसके लिए अलग option होएंगी अगर medical है या अब US में मैंने last time भी बताया था nursing के लिए यह कोई requirement ने कि 7 band each जाहिए आप 6 band में भी जा सकते हो 6.5 में भी जा सकते हो लेकिन nursing में हमेशा prefer करते हैं कि आपने IELTS किया हो without IELTS M.O.I. पर हम prefer नहीं करते हैं तो वो एक अच्छी option बन जाती है तो fees तो as low as it is आपकी $18,000 से शुरू के और एक average fees है जो $20,000 तक जाती है जो कि बहुत जादा fees नहीं है और अगर हमाल लेजे किसी university की fees है $25,000 और अगर हमें scholarship मिल गई है 30-40% भी मिल गई है तो वो भी एक अच्छी काफी average fees हमारे पास आ जाती है जो कि एक आपके budget को comfortable होती है क्योंकि आपको जो funds है वो चाहिए one day old show कर दीजे तो आपके pocket पे pressure नहीं बढ़ता है fees आपको visa के बाद देनी है तो comfortable आपको बनाता है कहीं न कहीं US पाकी countries की तरह नहीं कि fees visa के पहले देनी है देखो appointment का क्या है कि time एक intake के साफ से कुछ slot खुलते हैं वो slot में immediate appointment उठाने पड़ती है अब jan में जैसे कुछ slots कुलने है तो जो बच्चों की jan last में classes है क्योंकि US का जो visa decision है वो कोई लंबा नहीं होता same day visa decision है अमान लिजे बच्चे की class 25th january को है और उसको 5-6 jan की date में लिए है तो ठीक है 5-6 jan को वो अपनी interview देके then उसके पास hand 20 days के असपास fly करने के लिए तो वो अपनी preparation कर सकता है क्योंकि अखर मान लिजे decision में है one month फिर student को problem आ सकती है US का जो सबसे हर चीज इन्होंने बड़ी easy रखी है fees visa के बाद है जो आपका decision है visa decision वो same day है visa officers ने कुछ question पूछने है मुश्किल से 3-4 question पूछते है उसमें अगर उनको लगता है कि बच्चा अच्छा है तो same day visa immediate मिल जाता है और खाली उसके लिए थोड़ा साथ में confidence होना चाहिए और जब कि ज़्यादा तर बच्चों में confidence होता है तर बच्चों में तर बच्चों में होता है